देखिए ट्वेंटी तकरीबन मैं ये कहूँगी कि ट्वेंटी सेवनटीन में फाइनली गवर्नमेंट एग्री हुई थी हमारी कि वो एक एक्ट लाएंगी जो कि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी, ख्वाजा कम्युनिटी की प्रोटेक्शन का एक्ट होगा, बेसिक ह्यूमन राइट्स का उनका एक्ट होगा। तो हमने कहा कि ठीक है, हम सब मिल के इस एक्ट को बनाते हैं। उसमें मैं भी शामिल थी, इसमें सारे लीडिंग एक्टिविस्ट शामिल थे और हमें बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला था पार्लियामेंटेरियंस की तरफ से और वो बिल बड़ी आसानी से पास हो गया टू थर्ड मेजॉरिटी से। और हम बड़ा खुश हुए कि फ़ाइनली हमें शनाख्त मिल गई, फ़ाइनली एक हमारी एक विक्ट्री हुई। दुनिया भर में इस कानून को बड़ा सराहा गया, Pakistan के लिए बड़ी एक कामयाबी थी, हेडलाइंस में न्यूज़ आई और इवन इंटरनेशनल मीडिया ने काफ़ी सराहा कि इतना प्रोग्रेसिव बिल Pakistan ने मतलब पास किया है। लेकिन मैं उस वक्त भी मैं ये सोचती थी, क्या Pakistan इतना प्रोग्रेसिव बिल डिज़र्व करता है? क्या हमारी सोसाइटी इस काबिल है कि वो इस एक्ट को डाइजेस्ट कर सकें? और वही हुआ। एक बहुत प्रोमिनेंट पार्टी जो कि जिनके एक सेनेटर साहब ने एक जो है मामलात को ख़राब करना शुरू किया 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 उन्होंने अपनी स्पीचेस में एक नैरेटिव बिल्ड किया, पार्लियामेंट में भी, सेनेट में भी और उनके और लोगों ने भी, कि इस्लाम को ख़तरा है इस एक्ट से। तो जब बात हुई तो मैं मैं उस वक्त सोचती थी क्यों इस्लाम को ख़तरा होगा, दीन इस्लाम एक बहुत पावरफुल रिलीजन है भाई, और किसी भी रिलीजन को किसी एक इतने कमज़ोर तबके जिसको आपने कोई पावर्स नहीं दिए, जिनको आपने कोई राइट्स नहीं दिए, उनसे ख़तरा कैसे हो सकता है, उस एक्ट से ख़तरा कैसे हो सकता है। एक दफ़ा दोबारा मैंने एक्ट पढ़ लिया, मैंने बोला क्या है इसमें, पर उसमें तो ऐसा कुछ नहीं था। वक्त के साथ मुझे रियलाइज़ हुआ जब अचानक से एक हेट कैंपेन स्टार्ट हुई विच वॉज एक्चुअली पेड। वो एक पेड कैंपेन थी कि बच्चे बच्चे को Pakistan में था कि यार ये होमोसेक्सुअलिटी का बिल है, क्या मर्द की मर्द से अब शादी होगी? हमारे तो कुछ लोग इतने मासूम थे कि उन्होंने कहा कि हम कहाँ जाएं शादी करने के लिए शहज़ादी। तो मैंने बोला ऐसा नहीं है, ये एक कैंपेन चली है जो हमारे ख़िलाफ़ है। मेरी कम्युनिटी के बड़े मासूम लोगों ने एक मासूमाना मुझसे सवाल किया कि हम कोर्ट में जाएं या मौलवी साहब के साथ पास जाएं। वैसे मेरा नहीं, रुक जाओ रुक जाओ, क्योंकि वो कैंपेन उनकी इतनी कामयाब हुई। हमारी जो एक सोसाइटी है वो कभी भी इन बातों को सुनने के लिए पहले तो तैयार होती नहीं है, पर साथ ही साथ बहुत एक्साइटेड भी होती है।
बिल्कुल ऐसे ही। हम्म।
और अब वो उस कैंपेन, हेट कैंपेन के बाद वो जो उनकी एक्साइटमेंट है वो अब ऑब्सेशन में बदल गई है।
बिल्कुल।
उनका मतलब लाइफ का क्रेज़ हो गया है इस एक्ट के बारे में बात करना, हमारे बारे में बात करना, हमारे जिस्म के पार्ट्स के बारे में बात करना, हमारी हार्मोनल थेरेपीज़ के बारे में बात करना।
लेकिन वो सब बहुत नेगेटिवली बात कर रहे हैं। और ये जो एक सियासत चलाई गई कि दीन को ख़तरा है, तो दीन को ख़तरा वो इस तरह था कि बाद में उन्होंने इस बिल को कलअदम करार देने के बाद इनका ये प्लान है कि इलेक्शन से बिल्कुल पास पास ये बिल, अभी इन्होंने एक और सेनेट में बिल दे दिया है, खैर, कि इलेक्शन से पास पास ये बिल पास कराना, कहें हमने इस्लाम को बचा लिया।